हेलो सुरेंट्स आई इतिहास के मैदान से मैं आपके लिए नया टॉपिक लेकर कहा हूँ और उस टॉपिक में ना है कि इन पॉलिटिकली कलब्स के फ्रांस के डेफ्लमेंट एक बहुत इन पौर्टन पार्ट था ये उते एक रेलिंग पॉलें ये था कि जितने भी आपके जो third state के लोग थे, वो लोग जहें ऐसे ही clubs में आपस मिला करते थे और यहां मिलकर किये हैं यह government की नीदियों को और government के खिलाफ इनको आने बारे टाइम में क्या actions ले रहे हैं इनके बारे में इसके बारे में discuss किया करते हैं इस context में देखते हैं कि एक important club, political clubs में से निकल करके आता है, इसका नाम होता है Jacobin Club, अब Jacobin Club जो था, इसको इसका नाम मिला था St. Jacob's नाम के एक church से जो परिस का एक बहुत ही famous church था जिसको जो है, युशली लोग जहें विजिट करके थे और अपने लिए एक blessing मानते वे जो है, St. Jacob's church को जो है, इन्होंने जो है, उसका नाम जो है, अपने club के नाम से जो है, इन्वाल्फ किया था, उसे नाम था Jacobin Club अब इस club के जो members थे, जी जातर वो लोग थे, जो समाज के उस session से जो है, बलॉंग करते थे, जो आपके जो है, बहुत prosperous नहीं थे, यानि कि वो लोग जो जातर आपके गरीब श्रड़ी मानते थे, जिनकी incomes बहुत जातर नहीं थी इस club के जो लीडर थे, उनका नाम थे, जो है, अपने आपको बिल्कुल एक common man का जो है, प्रतिनिधी शोकार, करना था, तो उस condition में इन्होंने अपने dress court का भुआ ध्यान रखा था, ये जातर इन्होंने अपने dress court मेरे सबसे important चीज थी, कि इन्होंने जो trousers, परिने आपकोर करते हैं, इसी के साथ-साथ जो है, ये लोग है, रेटलर की, एक क्या भी पहनते थे, जो symbol था, लिबर्टी का, और क्लब्स का, यानि की क्लब्स, कौन से क्लब्स को ये बलॉंग करते हैं, और साथ-साथ क्लब्स होते हैं, वो किस स्वधनता के साथ में काम किया करते थे, the independence of the people, क्योंकि इन लोगों को जो है, लोगों के पीच में, ये message pass करना था, कि they are different from the nobles, ठीक है, that is why they actually decided to dress with these strip trousers and red caps, क्योंकि जो nobles से, भो लोग जो है, नी प्रीचेज, यानि कि एक ऐसा clothes पेंते थे, एक ऐसा dress पेंते थे, जो symbolize करता था, कि वो लोग जो है, high class है, वो लोग जो है, उपर की शड़ी में आते हैं, और इसी चीज़ में अपने आपको different रखने के लिए, यहाँ पर ये, जो club के members से, ये लोग जो है, ये strip trousers पेंते थे, आगे मैतना है, क्योंकि ये लोग जो है, strip trousers पेंते थे, and they were not wearing the knee breeches, that is why, इन club के members को, जो है, sense culottes भी का जाता था, यानि कि those without the knee breeches, आगे बढ़ेंगे, कि इस सब के अब साथ-साथ जो है, women's का भी, club की activities में participation बढ़ना शुरू हुआ था, ये जागे बिन club की members नहीं थी, बलकि women's में अपने खुद के clubs और political organizations फॉर्म करने शुरू करी थी, इसके पीछे, जो reason था हुई था, कि ये लोग जहां लगातार अपनी rights के लिए, जो है, demand कर रही ही थी, हमें देखा था कि females को जो है, एक active participation, active citizen के तरजह नहीं मिला था, they were considered as the passive citizen, that is why, women actually form their own political groups and clubs, ताकि आने बारे time period के अंदर है, ये एक मंच के मात्यम से अपनी माम को आगे रख पाई, अब हम पढ़ेंगे, immediate reasons के बारे में, लोगों के बीच में, जो है, किंग लुइस स्टीन को लेकर भी गुस्ता लगातार बढ़ता जा रहा था, और इसी context में, 1792 में, जेकमिल्स में, इस situation के advantage लिया, जब पैरिश एंस, यानि कि पैरिस में लिए लिए लिए, ये लोग जो ते गुस्ता के एक खाने की सप्लाइब बहुत पाम ही और फूड के प्राइस से बहुत जादा राइस हो गए थे, इस context में, और स्टेंग में, जो है, कि सब लोग जो है, ट्यूलरीज, जो किंग को ऑफिशल पैलिस्ता वहाँ पर जो है, ये जनकि आम पर कर देते हैं, महाँ पर इक इनकि को जो है, एक बंदी बना लिए जाता है, और फैनली, असेंगली को एक बंदी बहुत करती है, कि रोयल फैमिली को जो है, कैदी बना लिए जाय TM कल हम लोग जो है जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे दी राइन ओफ टेर्म तेंग लश्ट